Octavi OS 3.2 official Android 12 build आ गया है और इस बिल्ड के अंदर हमें चेंजेस काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं, जिनके बारे में आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे काफ़ी चीज़ें जो हैं कुछ कुछ यहाँ पे ऐड की गई हैं, जिनके बारे में आपको बताऊंगा। साथ साथ उनमें कुछ में प्रॉब्लम भी देखने को मिला है जिसके बारे में बताने वाला हूँ। और यहाँ पे परफॉर्मेंस या फिर बैटरी में कुछ फ़र्क पड़ा है या नहीं पड़ा है, कर्नल कौन सा है अभी फ़िलहाल चेंज हुआ है नहीं, उसके बारे में भी बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इसकी कस्टमाइजेशन में भी थोड़ी फ़र्क आपको देखने को मिलेगा, रीडिज़ाइन काफ़ी सारी चीज़ें जो है की गई हैं, तो उसके बारे में भी बताऊंगा। तो बस वीडियो को लास्ट तक आप वॉच करना, आपको सारी चीज़ों के बारे में पता चल जाएगा कंप्लीट इस अपडेट में क्या क्या चेंजेस हुए हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। Octavi OS का android 12 वर्जन है, Octavi OS version 3.2 official बिल्कुल लेटेस्ट है और सिक्योरिटी पैच दिसंबर 2021 का अपडेट कर दिया गया है। कर्नल लेकिन आपका पहले वाला ही रहने वाला है, सिरम X2 ही पहले भी था और अभी भी। सेलिनेक्स लेकिन आपका इन्फोर्सिंग पहले था और अभी भी इन्फोर्सिंग ही है। और सेटिंग में क्या है कि पहले कार्ड स्टाइल में थोड़ा सा सेटिंग्स था, लेकिन अभी आप देखोगे तो बिल्कुल लाइन्स इसी तरीके से अब आप मिलने वाले, थोड़ा चेंज हुआ यूआई, यहाँ पे रिडिज़ाइन किया गया सेटिंग्स को। और ओनर इन्फो भी आपका पहले से अलग आपको देखने कुछ इस तरीके से सब देखने को मिल जाता है इसके अंदर में। वही नेटवर्क एंड इंटरनेट की बात करें तो wifi plus hotspot same time पे काम कर रहा है और हॉटस्पॉट भी आपका सिक्योरिटी के साथ भी वर्किंग है। कनेक्टेड डिवाइस के अंदर कास्ट वर्किंग है, पिछले में कनेक्ट नहीं हो रहा था बट इस बार कनेक्ट हो गया और अच्छे से काम कर रहा है, तो यहाँ पे दिक्कत नहीं है। और Octavi Lab की अगर हम बात करें तो कस्टमाइजेशन ये पूरी पिछले अपडेट में ऐड हुई थी, लेकिन इस अपडेट में इसके अंदर क्या क्या न्यू ऐड हुआ उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो स्टेटस बार के अंदर जैसे कि हम चलते हैं तो क्लॉक तो हालांकि आपका क्लॉक एंड डेट सेटिंग्स आपकी पहले वाली रहेगी। और एक ये वाला जो बैटरी का ऑप्शन मिलता है, हालांकि बैटरी लाइट के लिए, लेकिन ये भी आपका सेम ही है पहले जैसे, अभी कुछ उसके अंदर नहीं मिलता। लेकिन बैटरी सेटिंग में जाओगे तो यहाँ पे बैटरी स्टाइल लैंडस्केप वाले जो है लेफ्ट एंड राइट के लिए अब ऐड कर दिए गए हैं इसके अंदर में, और बाहर में ही आपको लेफ्ट बैटरी टेक्स्ट भी अब मिल जाता था। ये दो ऑप्शन यहाँ पे न्यू मिलते हैं। और फिर ट्रैफिक इंडिकेटर में अगर हम चलते हैं तो हालांकि इसके अंदर चेंज तो नहीं मिला, लेकिन आपका जो ये स्लाइडर है, जितनी भी जगह अब आपको स्लाइडर मिलेगा पहले के मुकाबले काफ़ी मोटे अब आपको देखने को मिल जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से सब स्लाइडर मिल जाते हैं। एंड यहाँ पे केयर लेवल सेम है, लेकिन ब्लूटूथ बैटरी स्टेटस अब आपको न्यू देखने को इसके अंदर मिल जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पे colour status bar icon new मिल जाता है, और यहाँ पे जो स्टेटस बार आइकन का सेक्शन अलग बन गया है ये भी न्यू मिल जाता है। और कंबाइंड सिग्नल आइकन भी आपको न्यू देखने को मिल जाएगा इसके अंदर में। जैसे कि हम इसे इनेबल करते हैं तो अभी हमारा जो वोल्टी या फिर हमारा जो सिग्नल आइकन है वो आपको देखने को अब नहीं मिलेगा, सिर्फ वाईफाई शो कर आप देख सकते हो यहाँ पे सिग्नल नहीं है, तो ये कंबाइन हो जाता है इस तरीके से। तो वहीं से अगर आप ऑफ कर दोगे तो वापस से आपका सिस्टम यूआई एक बार रिस्टार्ट होता है। जैसे कि ऑफ किया, सिस्टम यूआई रिस्टार्ट हुआ।
और ये वापस से हमारा नेटवर्क एंड वोल्टी आइकन्स वापस से आ चुका है, जैसे कि देख सकते हैं। तो इस तरीके से ये काम करता है। वोल्टी आइकन्स भी अब ऐड कर दिए गए हैं, पहले नहीं थे लेकिन अब ऐड कर दिए गए हैं। वो वाईफाई आइकन भी हालांकि वाईफाई कॉलिंग काम नहीं करता, लेकिन स्टेटस बार पैडिंग ये भी यहाँ पे ऐड कर दिया गया, तो अपने हिसाब से आप यहाँ से जो है स्टेटस बार पैडिंग को कंट्रोल आप कर पाओगे। तो हम यहाँ पे चलते हैं नेक्स्ट क्विक सेटिंग्स के अंदर। तो यहाँ पे हालांकि हमें कोई भी चेंजेस नहीं मिलती है, पूरी तरीके से ए टू जेड आपकी पूरी सेटिंग सेम रहने वाली है इस अपडेट के अंदर। और नोटिफिकेशन के अंदर अम्बिन जो कि अम्बिन एज लाइटिंग हमारी दी गई है, ये आपको न्यू मिल जाता है, बाकी कोई चेंज आपको यहाँ पे नहीं मिलता। तो एज लाइटिंग ऐड कर दिया गया है यहाँ पे। और फिर हम चलते हैं इसके Octavi थीमिंग के अंदर। तो यहाँ पे थीमिंग का जो सेक्शन है पूरा ये न्यू है, जिसमें आपका वाईफाई आइकन, सिग्नल आइकन आप चेंज कर पाओगे, तो ये आपको मिल जाएगा। और इसी के अंदर आपको आइकन पैक भी देखने को मिल जाता है, जिसमें स्टेटस बार के सभी आइकन आप चेंज कर सकते हो एक साथ। और हेडलाइन बॉडी फॉन्ट भी आपको न्यू मिल जाता है। तो ये थीमिंग का सेक्शन पूरा न्यू है, लेकिन मोनेट वाला पहले से ही देखने को मिलता था, तो ये आपका पहले वाला है। और अब चलते हैं वॉल्यूम पैनल की तरफ। तो वॉल्यूम पैनल के अंदर एक ही चेंज है, वॉल्यूम स्टेप आपको न्यू देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। और फिर बाहर चलने के बाद यहाँ पे हम चलते हैं नेविगेशन मेन्यू में। तो यहाँ पे हमें कोई चेंज नहीं मिलता, यहाँ से आप अपने नेविगेशन बार को इनेबल एंड डिसेबल कर पाओगे। और जेस्चर के अंदर भी यहाँ पे देखें तो यहाँ पे भी हालांकि कोई चेंज इस अपडेट में नहीं हुआ है। पावर मेन्यू भी पूरा आपका सेम रहेगा, advance reboot by default enable है। लॉक स्क्रीन के अंदर यहाँ पे आपका ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो शेड्यूल्स है ये न्यू देखने को मिल जाता है, बाकी फिर हमें यहाँ पे और कोई चेंज नहीं मिलता है। तो ये भी हालांकि सिमिलर है। बाकी अगर विजुअल विजुअलाइजर में जाओगे तो ये भी सेम रहेगा। मिसलेनियस के अंदर भी कोई चेंज नहीं है। तो इनके अंदर बस इतना ही चेंज हमें मिलता है Octavi Lab के अंदर में। वहीं अगर हम वॉलपेपर्स में चलते हैं, वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर में, तो यहाँ पे चेंज वॉलपेपर में जाओगे तो इसके अंदर जो है कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे कलर्स को चेंज कर पाओगे तो आपको मिल जाता है। हालांकि डिफॉल्ट वॉलपेपर ये है, लेकिन इसको आप चेंज कर देना, नहीं तो काफ़ी ज़्यादा लैग करेगा। इसको चेंज करने के बाद लैगिंग थोड़ी कम हो जाती है। और फिर यहाँ पे बैटरी के अंदर चलते हैं तो बैटरी में पहले नीचे बैटरी परसेंटेज का एक ऑप्शन था जिसको रिमूव कर दिया गया है, बाकी और कोई चेंज नहीं है। लेकिन बैटरी पिकअप के बारे में बात करें, टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद सेवेंटी वन परसेंट मिली है, जबकि पिछले अपडेट में सेवेंटी टू था सेम यूज़ पे। तो सिमिलर है बैटरी भी आपकी। एंड डिस्प्ले के अंदर लाइव डिस्प्ले ऐड किया गया है, लेकिन ये अभी काम नहीं कर रहा है, इसका बग देखने को मिलेगा। रीडिंग मोड आप देख सकते हो बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। कलर कैलिब्रेशन जो दिया गया है ये भी हालांकि काम नहीं करता था, अभी इसका बग रहने वाला है इसके अंदर में, लेटेस्ट ऐड हुआ ये, लेकिन इसके अंदर अभी बग देखने को मिल जाता है। और लॉक स्क्रीन के अंदर में भी एक चेंज आपको मिलता है कि यहाँ पे एम्बिएंट डिस्प्ले जो कि यहाँ पे ऐड किया गया है, एडवांस सेटिंग्स बोले या एम्बिएंट डिस्प्ले, तो आपको मिल जाता है। एंड कंबाइंड सिग्नल यहाँ पे भी हमें देखने को मिल जाता है नाइट लाइट के नीचे जो कि ऐड किया गया है। बाकी एक्सीडेंटल बैकअप मिल जाता है न्यू, और डिस्प्ले कटआउट भी न्यू यहाँ पे ऐड किया गया है। और बाहर भी एक आपको एम्बिएंट डिस्प्ले यहाँ पे भी देखने को मिल जाता है। बाकी टैप टू बैक सारी चीज़ें काम कर रही हैं। साउंड के अंदर भी एक ही चेंज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, वो है आपका यहाँ पे जो कि रिंगटोन वाइब्रेशन पैटर्न। तो अब यहाँ पे कस्टम वाइब्रेशन पैटर्न आप लगा पाओगे, तो ये एक ऑप्शन आपको न्यू मिल जाएगा। बाकी जितने भी मिलते हैं वो सभी आपके पहले वाले रहेंगे जो कि 3.1 पे मिले थे। और फिर ऐप्स के अंदर जाओगे तो ऐप्स के अंदर भी हालांकि सिमिलर है सारी चीज़ें, आपके लॉन्चर भी लॉन्चर ही जैसे कि मिलता था पिछले में, वही सेम मिलेगा। और यहाँ पे आप इसके जनरल पे जाके यहाँ पे थीम्ड आइकन को इनेबल कर सकते हो, जो कि कुछ इस तरीके से आइकन पे आपके अप्लाई हो जाता है। तो इसके अंदर से आप अप्लाई कर पाओगे, लेकिन सेटिंग पूरी सेम रहेगी। और यहाँ पे असिस्टेंट आपका काम कर रहा है तो इसके अंदर भी दिक्कत नहीं है। और स्टोरेज की बात करें तो यहाँ पे रिकमेंडेड जो रिकवरी है उसी को यूज़ करना, तभी एसडी कार्ड या लगाना, नहीं तो स्टक हो जाओगे अदर रिकवरी के साथ तो प्रॉब्लम होगी, इसलिए रिकमेंडेड रिकवरी ही यूज़ करना। नोटिफिकेशन के अंदर में सेंसिटिव नोटिफिकेशन एक था वो रिमूव हो गया, लेकिन अनोइंग नोटिफिकेशन ये न्यू यहाँ पे ऐड किया गया है। एक रिमूव हुआ, एक यहाँ पे ऐड किया गया है। तो ये चेंज है बस यहाँ पे। बाकी फिर लोकेशन ये सारी चीज़ें काम करे, एक्सेसिबिलिटी भी सेम ही है। सिक्योरिटी के अंदर भी आपका नॉट इंक्रिप्टेड ही अभी भी, और फिंगरप्रिंट सिर्फ मिल जाता है। और यहाँ पे पैटर्न साइज भी अब आपको देखने को इसके अंदर मिल जाएगा। लेकिन अगर हम बात करें इसके फिंगरप्रिंट की तो बस यहाँ पे एनिमेशन अब लेटेस्ट आपको देखने को मिला है, जो कि सभी में लेटेस्ट इस तरीके से एनिमेशन मिल रहा है। बाकी और कोई चेंज यहाँ पे भी आपके नहीं होने वाला। सिक्योरिटी की सेटिंग्स भी अगर आपको दिखा दूँ तो बिल्कुल सेम जैसे पहले मिलती थी उसी तरीके से देखने को मिल जाएगी। और डिजिटल वेलबींग भी हमारा पहले की तरह हालांकि ये रहेगा। एंड सिस्टम में जाओगे तो सिस्टम के अंदर हमारा जेस्चर है, जिसके अंदर आपको यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन में ज़रूर यहाँ पे सेंसिटिविटी सेटिंग्स में चेंज है, जिसमें से आपका हैप्टिक फीडबैक न्यू मिल जाता है। और फिर नीचे आओगे तो यहाँ पे आपका जेस्चर बार लेंथ न्यू मिलेगा और जेस्चर जो कि यहाँ पे नेविगेशन बार रेडियस मिल जाता है। तो ये न्यू है। एंड फुल स्क्रीन जेस्चर आपको मिल जाएगा। फुल स्क्रीन जेस्चर किस लिए दिया है कि कीबोर्ड आपको देखोगे यहाँ पे जैसे कि इस नीचे जो स्पेस आ रहा है इसको सिंपली और डिसेबल कर देता है, इसको इनेबल करते ही तो आपका जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे पिल आपका हाइड हो चुका है। अब इसकी वजह से क्या होगा, कीबोर्ड के नीचे जो भी स्पेस था वो फिलहाल आपको देखने को नहीं मिलेगा। एंड एडवांस जेस्चर सेटिंग्स भी अब यहाँ पे ऐड कर दी गई थी। ये चेंजेस आपको यहाँ पे सेंसिटिविटी सेटिंग्स के अंदर मिल जाता है। और थ्री बटन नेविगेशन आपका पहले की तरह रहेगा, इनेबल हो जाता है। बैक सिर्फ शो कर रहा था, सिंपली वहाँ पे जो नेविगेशन मेन्यू दिया गया है उसके अंदर से नेविगेशन बार को एक बार डिसेबल करके इनेबल कर देना, तो आपका तीनों जो है बटन इनेबल हो जाएगा यहाँ पे, तो दिक्कत नहीं आएगी। पिछले अपडेट में भी वैसे आपको इस चीज़ के बारे में बताया था, तो ये आपका काम करेगा, कोई दिक्कत नहीं है। एंड पावर मेन्यू के अंदर जैसे कि press and hold duration add किया गया लेटेस्ट में, तो ये भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, इस अपडेट पे ऐड हुआ है। स्वाइप टू स्क्रीनशॉट पहले की तरह रहेगा, कैप्चर मोर भी मिल जाता है और डिलीट का जैसे कि ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे और कोई चेंज नहीं, लेकिन सिस्टम अपडेटर में ओ टी अब आपको मिलता है यहाँ पे देखने को, और कुछ इस तरीके से इंटरफेस भी अब मिलने वाला है। चेंज लॉग आप देख सकते हो नीचे जो भी चेंज लॉग्स हैं तो ये भी आपको मिल जाएगा इस लेटेस्ट अपडेट का। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे चेंज हुआ और ये कुछ सेटिंग्स देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो अपडेटर भी थोड़ा सा चेंज हुआ है and developer option by default ही enable इसके अंदर मिल जाता है। और अब बात करते हैं स्टेटस बार के बारे में। तो स्टेटस बार पे जब भी आप ड्रैग करोगे तो आप देख सकते हो लैगिंग थोड़ी ज़्यादा ही देखने को मिलती है इसके अंदर में। ऐसे ऐप ड्रॉयर पे नहीं है, पर स्टेटस बार जैसे ड्रैग करते हैं तो लैग देखने को मिलता है इसके अंदर में। लेकिन यहाँ पे चेंज की अगर हम बात करें तो ऊपर आप देखोगे बिल्कुल ही आपको ऊपर चेंज देखने को मिलेगा। क्लॉक एक तो स्टाइल आपका चेंज हो चुका है, Octavi OS यहीं पे कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है, तो ये एक चेंज मिल जाएगा। और यहाँ पे साइड में तो कोई चेंज नहीं, लेकिन टाइल्स में और भी आपको चेंजेस मिलते हैं, जैसे कि इसके अंदर अब आपको यहाँ पे नाइट लाइट का टाइल मिल जाएगा। और नीचे आने पे यहाँ पे आपको जो है रीडिंग मोड हो गया, लाइव डिस्प्ले हो गया, ये टाइल्स मिल जाते हैं। हालांकि यहाँ पे जो है अभी फिलहाल रीडिंग मोड का प्रॉब्लम जैसे कि अभी लेटेस्ट ऐड हुआ, लेकिन प्रॉब्लम भी देखने को मिल रहा है। तो ये चेंजेस यहाँ पे टाइल्स में मिल जाता है।
लेकिन इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग सेम रहेगी और स्क्रीन रिकॉर्डिंग की जो परफॉर्मेंस है वो भी फिलहाल हमें पहले जैसे ही देखने को मिल जाती है। तो अभी भी लैगिंग आपको देखने को मिलती है इसके अंदर में पहले की तरह, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। तो ये फिलहाल आपका लैग करने वाला है जैसे कि पहले कर रहा था। पावर मेन्यू तो सेम ही रहेगा, वॉल्यूम पैनल भी सेम ही है, तो उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं हुआ है। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें इसके ऐप ओपनिंग के बारे में, तो ऐप ओपनिंग में भी जो है लैगिंग आपको मिलती है इसके अंदर में। तो यहाँ पे थोड़ा आपको ये दिक्कत देखने को मिलता है इसके अंदर एनिमेशन लैग को लेकर के, तो ये चीज़ देखने को मिलेगा। रिसेंट पे भी आपको मिल जाता है ये। बाकी नीचे जो ऑप्शन मिलता है स्क्रीनशॉट को पहले की तरह ही रहने वाला और साइड में जैसे कि क्लियर ऑल मिल जाता है। और इसके अंदर मैसेजिंग ऐप वाला जो है कोई भी एप्लीकेशन यानी कि बात करें तो नहीं रहता, तो मैं यहाँ पे गूगल जो है मैसेजिंग इंस्टॉल किया प्ले स्टोर से, तो आप भी कर सकते हो, या फिर इसका ए एस पी का ए पी के मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन पे, तो उसको सिंपली डाउनलोड करके आप इंस्टॉल कर लेना, उस पर भी आपका मटेरियल यू का जो है अप्लाई हो जाता है। एंड यहाँ पे कैमरा मी वाई वाला रहेगा, पोर्ट्रेट मोड काम नहीं करता है, बाकी सारी चीज़ें पहले की तरह रहेगी। जी के एम इंस्टॉल करके यूज़ कर लेना, अच्छे से काम करा है। और कैलकुलेटर जो है यहाँ पे आपका इसके अंदर मटेरियल यू अप्लाई हो जाता है, रिडिज़ाइन थोड़ा सा किया गया है, कैलकु क्लॉक भी उसी तरीके से। और यहाँ पे एफएम का आपका आइकन चेंज है, लेकिन एफएम वर्किंग है आपका, और सेटिंग का भी आइकन जैसे कि चेंज है, तो थोड़ा सा ये आपको चेंजेस मिल जाते हैं। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे जो कि गूगल फोटो की, तो इसके अंदर आपको अनलिमिटेड स्टोरेज मिल जाता है। और अगर आपको इसके अंदर मैजिक इरेजर टूल चाहिए तो उसकी वीडियो आई बटन पे दे दूंगा, तो आप देख लेना। बाकी जी एप्स इंक्लूडेड वाला बिल्ड मैं इसका इंस्टॉल किया हूँ Octavi OS का। और यहाँ पे हमारा जो प्ले स्टोर है वो भी बिल्कुल सर्टिफाइड ही मिलता है, तो यहाँ पे दिक्कत देखने को नहीं मिलती है, बिल्कुल सर्टिफाइड है। तो बैंकिंग ऐप आराम से यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे विदाउट रूट। लेकिन यहाँ पे इसके विजेट्स पे गया, हालांकि जी एप्स इंक्लूडेड वाला बिल्ड है, पर क्लॉक हमें जो है वनीला बिल्ड की तरह देखने को यहाँ पे मिल जाती है, तो ये थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत देखने को मिल सकता है, क्लॉक नहीं है। लेकिन कॉलिंग की बात करें तो यहाँ पे डायलर भी अभी फिलहाल Octavi OS वाला ऐड कर दिया गया इसके अंदर में, तब आपको मिलेगा जी एप्स वाले में भी ये। लेकिन कॉलिंग की बात करें तो वोल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉल का बग रहेगा, Bluetooth audio media and calling दोनों पे ही काम कर रहा है। और इसके अंदर वाईफाई कॉलिंग फिलहाल नहीं काम करेगा, काफ़ी लोग पूछते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पे बता देते हैं फिलहाल। एंड अब बात करते हैं हम यहाँ पे इसके टैप टू स्लीप के बारे में। तो डबल टैप टू स्लीप हमारा काम करा, बिल्कुल इसी तरीके से स्टेटस बार पे ऐड किया गया है। और एन टू स्कोर 1,48,000 है, पिछले बिल्ड के अंदर में वन लाख फोर्टी फोर के वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड के करीब ही था, तो हालांकि थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंस फ़र्क पड़ा है ज़रूर, लेकिन हमारी जो ग्राफिक है वो आपकी सेम रहेगी, तो इसके अंदर हमारे हमें जो है कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलता, सेम अनलॉक रहेगा। स्मूथ एंड हाई पे हम यहाँ पे खेलने वाले हैं। और परफॉर्मेंस की बात करूँ तो यहाँ पर ज़रूर स्कोर में थोड़ा फ़र्क पड़ा, अभी वाला जो है थोड़ा सा बेटर देखने को मिला, लेकिन परफॉर्मेंस बिल्कुल सेम टू सेम आपकी पहले वाली ही देखने को मिलेगी, यानी कि गेमिंग परफॉर्मेंस अभी भी जो है ज़्यादा अच्छी आपको देखने को नहीं मिलती, जो कि पिछले में भी आपको बताया था कि इसके एनिमेशन लैग थोड़ा सा आपको बाकियों के मुकाबले ज़्यादा देखने को मिल रहा है। हालांकि वॉलपेपर चेंज कर दोगे तो थोड़ा कम होता है, लेकिन डिफॉल्ट वॉलपेपर के साथ ज़्यादा ही देखने को मिलता है। लेकिन मैं भी अभी कुछ अपडेट के बाद ये भी जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, लेकिन अभी देखने को आपको ये प्रॉब्लम मिलती इसके अंदर में, और गेमिंग परफॉर्मेंस भी आपको उतनी अच्छी फिलहाल अभी नहीं मिलती। तो अभी के हिसाब से android 12 के जैसे कि आपको वीडियो में ऑलरेडी मैं काफ़ी पहले की वीडियोस में बता रहा था, बता रखा हूँ कि डरफेस्ट वाला जो लेटेस्ट बिल्ड है यूज़ करो। अभी फिलहाल android 12 जो है उसके लिए वो जो है बिल्ड थोड़ा बेटर आपको मिल जाता है बाकियों के मुकाबले। अगर आप देखोगे तो बाकियों के मुकाबले आपको बेटर परफॉर्मेंस एंड सारी चीज़ों में तो थोड़ा सा बेटर ही देखने को मिलता है। और इस बिल्ड के अंदर जो भी था मैं आपको बता दिया हूँ, मैं भी आगे के अपडेट्स में ये फिक्स होंगे ज़रूर है, लेकिन अभी थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, अभी स्टार्टिंग है तो आगे ज़रूर आपको ये सारी चीज़ें भी फिक्स देखने को मिल जाएगी। तो बस यही था आज की इस वीडियो के अंदर में, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। और इंस्टॉलेशन आपका सेम रहेगा, ऑलरेडी पहले वीडियो इंस्टॉलेशन बना रखा हूँ तो आप देख लेना, और Recommended Recovery ही यूज़ करना, डिस्क्रिप्शन पर रिकवरी आपको मिल जाएगी। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।